खरगोन के जैतापूर स्थित साकेट नगर के निवासी और नागालेंड में पदस्थ सेनिक नायक गजेंड सिंग पत्रोलिया की नागालेंड में ब्यूटी पर लोटने के दौरान बिहार के मकामा में ट्रैन में होट अटेक आने से मौत हो गई 40 वर्षी सेनिक नायक गजेंड सिंग पत्रोलिया नागालेंड में पदस्थ थे सेनिक गजेंड सिंग कत्रोलिया 15 नवंबर कोई चुटिया मना कर वापस खरगोन से नागालेंड के लिए ट्रेन से रवाना हुए थे तभी रास्ते में होट अटेक से ट्रेन में ही मौत हो शहीद गजेंड सिंग कत्रोलिया का तिरंगे में लिपता पार्थिव शरीर आज महूं से खरबॉन पहुचा। जैसे ही शहीद सैनिक का पार्थिव शरीर साकेट नगर स्थिर्ध भर पहुचा जहां शहीद की पत्मी बार बार तिरंगे से लिपते शब की साथ लिपत कर रोटी बिलक्ती नजर आई। जैंड सिंग की अंतिम यात्रा निकाली गई। जहां लोगों ने गजैंड सिंग अमर रहे के नारे लगा कर अपनी और से श्रद्धान जली दी। इस दोरान पूरा शहर शोप की लेहर में डूबा रहा। वही मुक्ती धाम में अंतिम संसकार के पहले सैनिको द्वारा गा को मुखागनी देकर पूरे सम्मान के साथ अंतिम संसकार किया गया। जहां बड़ी संख्या में परिजलों के साथ खरगोन के नागरिक मौजूद थे। शहीद सैनिक गजैंद सिंग वर्ष 2004 से से सेना में सेवाएं दे रहे थे। आप तक उनकी 19 वर्ष की सेवा सेना में ह हो चुकी है रजाक खान की रिपोर्ट यह घटना करम यह है कि हमारे जेतापुर निवासी सहीद गजैने सिंग कतरोलिया जी जो कि पिछले 19 वर्सों से से सेना में सेवा दे रहे थे और दिपावली पर छुट्टी आये हुए थे छुट्टी से जाने के दोरान रास्ते में ट्रेन में वह अपनी नागा लेने के लिए जा रहे थे और ट्रेन में पटना से आगे सौ किलिए मिटर पर उनका हाट अटेक कारन देहान दो हो गया जब जी आर्प बालों को मौलम पड़ा तो उन्होंने उसे वहां पर उतारा और वहां के डाक्टर नोंने म्रत घोसित कर करना याए का इसलिए का सहीत को समान मिलना चाहिए वह समान उन्हें दिया गया है क्या नाम लिखते हैं पुरा पुष पेंड़ कुपता अब स्बस्क्राइब नाव तो मस्ट एक्साइडिंग चैनल एवर